नमस्कार, स्वागत है आप सभी का सुजस सारांश की इस क्लास में। मैं हूं आपके साथ विपिन कुमार शर्मा और इस क्लास में हम पढ़ते हैं राजस्थान का करंट अफेयर्स, जिसका आधार होता है राजस्थान सरकार की सुजस पत्रिका, जो कि राजस्थान सरकार के सूचना एवं जनसंपर्क विभाग द्वारा प्रकाशित की जाती है। शुरुआत करते हैं हेडलाइंस के साथ। सबसे पहले न्यूज क्या है कि प्रदेश में 5 फरवरी तक उत्सवों की धूम रहेगी। कौन कौन से उत्सव हैं? एक वीणेश्वर मेला, एक मरु महोत्सव और एक कोटा महोत्सव। मरु महोत्सव हमने अभी कुछ दिन पहले पढ़ा था, तब इसके बारे में जानकारी आई थी कि ये 3 से 5 फरवरी यानी कि 3 दिवसीय एक उत्सव रहने वाला है। लेकिन अब ये आज ही यानी 2 फरवरी को शुरू हो चुका है। तो ये कब से कब रहेगा? 2 से 5 फरवरी, यानी 3 दिवसीय नहीं, ये 4 दिवसीय एक महोत्सव है। तो इस जानकारी को आप करेक्ट कर लें पुरानी वाली वीडियो में, क्योंकि जानकारी ही ऐसी आई थी। अभी भी आप देखेंगे तो सरकार की कई वेबसाइट है, वहाँ अभी भी इसको 3 से 5 फरवरी बताया गया है, लेकिन ये आज यानी कि 2 फरवरी को शुरू हो चुका है। तो 2 से 5 फरवरी ये 4 दिवसीय महोत्सव होगा। कौन सा? मरु महोत्सव, जो कि राजस्थान के जैसलमेर में आयोजित होता है। दूसरा यहाँ बेड़ेश्वर मेला, जो कब तक चलेगा? 11 फरवरी तक। ये भी शुरू हो चुका है। कब से? 1 फरवरी यानी बुधवार 1 फरवरी से स्टार्ट हो चुका है। और इधर यहाँ तीसरा है कोटा महोत्सव। तो इस तरह से 3 महोत्सव राजस्थान में अब चलेंगे, तो 5 फरवरी तक लगातार महोत्सव रहने वाले हैं। अगली जानकारी है फसल खराबे के लिए मुख्य सचिव के निर्देश। अगर आपको याद हो तो कल या परसों की क्लास में हमने पढ़ा था प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, जिस योजना का उद्देश्य क्या था कि अगर फसल खराब हो जाती है किसी कारण से, कारण प्राकृतिक भी हो सकता है और मानव जनित भी हो सकता है, तब किसान को उसकी फसल का मुआवजा दिया जाएगा। लेकिन मुआवजा देने का एक प्रोसीजर है, यानी कि किसान को 72 घंटे के अंदर सूचना देनी होगी। इसी के लिए एक विशेष गिरदावरी अभियान चलाया जा रहा है, उसी के रिगार्डिंग मुख्य सचिव ने निर्देश दिए हैं। यहाँ मेला स्थलों पर सुविधाओं के लिए मास्टर प्लान बनेगा, यानी फ्रंट पेज पर जो न्यूज़ थी उसी को विस्तार में यहाँ दिया गया है। और ये जो मुख्य सचिव के निर्देश हैं किससे संबंधित, विशेष गिरदावरी अभियान, ये उसी पेज की जो आधी न्यूज़ है यहाँ लिखी हुई है, यानी कि प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना से संबंधित। यहाँ राजस्थान विधानसभा में क्या क्या हुआ उसके बारे में जानकारी है कि खाद्य सुरक्षा योजना में नए चयनित व्यक्तियों को खाद्यान्न वितरण मार्च से किया जाएगा। इधर अगली योजना है राजस्थान सरकार द्वारा, जिसमें बिजली बिल में अनुदान दिया जाता है, यानी कि योजना का नाम है मुख्यमंत्री घरेलू विद्युत अनुदान योजना, जो कि 1 अप्रैल 2022 से शुरू की गई, जिसमें 50 यूनिट सरकार द्वारा निःशुल्क बिजली दी जाती है। इस योजना को भी डिटेल में देखेंगे। ये राजस्थान विधानसभा में क्या क्या हुआ, इस कॉलम में वही समाचार है, यानी कि गंगापुर सिटी में प्रस्ताव मिलने पर स्टेडियम का निर्माण होगा। इधर इंदिरा गांधी नगर में विद्यार्थियों की संख्या के आधार पर महाविद्यालय खुलेगा। इन तीनों जानकारी को हम पढ़ेंगे। और यहाँ कोटा कोचिंग विद्यार्थियों की समस्या समाधान के लिए एक वेबसाइट शुरू की गई है।
आप देख पा रहे हैं कि कोचिंग संस्थान जो है या कोटा वाले जो कोचिंग संस्थान है, तो वहाँ विद्यार्थी कई बार बहुत सारे डिप्रेशन के कारण सुसाइड भी कर लेते हैं। ऐसी बड़ी बड़ी समस्या सामने आ रही है। इसके समाधान के लिए कोटा जिला प्रशासन ने नवाचार शुरू किया है, जिसमें ऑनलाइन ई पोर्टल शुरू किया, जिस पर विद्यार्थी अपनी समस्या रजिस्टर करा सकते हैं। तो इस जानकारी को भी डिटेल में हम देखने वाले हैं। यहाँ है G twenty employment working group सम्मेलन जोधपुर में। तो शेरपा सम्मेलन कहाँ हुआ है? उदयपुर में। जब मैंने वो पढ़ाया था तब कहा भी था किसी ना किसी एग्जाम में हो सकता है सीधा यही क्वेश्चन पूछ लें कि राजस्थान आ, कि जी ट्वेंटी ग्रुप का शेरपा सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ, तो ऐसा ही क्वेश्चन पूछ भी ले गया था, आपको केवल शहर याद रखना था, उदयपुर। अब इसका जो दूसरा सम्मेलन है यानी कि दूसरी जो मीटिंग है अब वो राजस्थान के कहाँ हो रही है? जोधपुर में। तो आपको इस शहर का नाम भी याद रखना है कि अब इसकी दूसरी मीटिंग कहाँ होने वाली है, जोधपुर में। बढ़े आगे अगले पेज की तरफ। इस पेज पर है हमारा इंडेक्स, यानी कि कौन कौन सी जानकारी है जिनको हम डिटेल में देखेंगे। तो सबसे पहले मुख्यमंत्री घरेलू विद्युत अनुदान योजना, उसके बाद प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, इसको हमने अभी कुछ दिन पहले भी पढ़ा था। फिर है कोटा में कोचिंग विद्यार्थियों की समस्या समाधान हेतु वेबसाइट, कौन सी वेबसाइट है उसको देखेंगे। और लास्ट में विधानसभा सत्र, यानी कि क्या क्या खास बातें हुई विधानसभा में सत्र के दौरान, उनको समझेंगे। सबसे पहले शुरुआत मुख्यमंत्री घरेलू विद्युत अनुदान योजना, यानी कि घरेलू विद्युत उपभोक्ता जो है, इसमें कृषि वाले उपभोक्ता शामिल नहीं है, केवल घरेलू विद्युत उपभोक्ता जो है, तो उनको सरकार द्वारा विद्युत उपभोग पर कुछ अनुदान दिया जा रहा है। अब कितने यूनिट खर्च पर क्या अनुदान है उसको हम समझते हैं। इस योजना की घोषणा की गई थी कब? जब राज्य का बजट प्रस्तुत किया गया वर्ष 2022-23 का, और ये कब पेश किया गया था? ये 23 फरवरी 2022 को प्रस्तुत किया गया था। अब अगला बजट आने वाला है, कुछ विधानसभा का सत्र चा, चालू चालू ही है, तो हो सकता है कुछ ही टाइम बाद। पहले डेट दी गई थी 8 फरवरी, अब शायद उसको 10 फरवरी कर दिया गया है, यानी कि जल्द ही अगला बजट भी 2023 वाला आने वाला है। 2022 वाला बजट कब आया था? तो वो आया था 23 फरवरी को। इसी दिन घोषणा की गई थी कि मुख्यमंत्री घरेलू विद्युत अनुदान योजना क्या रहने वाली है। जो शुरुआत कब से हुई, लागू हुई थी 1 अप्रैल 2022 से, जिसका उद्देश्य क्या है कि घरेलू विद्युत जो उपभोक्ता हैं उनको बिजली पर होने वाले व्यय में राहत प्रदान करना। अब ये राहत कैसे प्रदान की जाएगी, यहाँ वो डिटेल लिखी हुई है। राहत ऐसे कि 50 यूनिट तक, 50 यूनिट प्रति माह तक अगर बिजली उपभोग कोई करता है उपभोक्ता, तब उससे कोई भी बिजली का बिल नहीं लिया जाएगा, यानी कि शून्य। लेकिन यदि उसकी खपत 100 यूनिट तक है तब शुरू के 50 यूनिट तो निःशुल्क, और उसके बाद जो इक्यावन से लेकर 100 यूनिट तक होगी, अगली 50 यूनिट पर 3 रुपये प्रति यूनिट उसको क्या दी जाएगी, सब्सिडी।
ये जरूर ध्यान रखें, ये तीन रुपये प्रति यूनिट चार्ज नहीं है, ये तीन रुपये प्रति यूनिट सब्सिडी है या अनुदान है, ऐसे कह सकते हैं। यानी कि मान लेते हैं एक यूनिट का खर्च अगर सात रुपया होता है, इसमें से तीन माइनस कर दिया जाएगा, यानी कि अगली पचास जो यूनिट है उस पर उसको चार रुपये प्रति यूनिट चार्ज देना होगा। और यदि एक सौ पचास यूनिट तक उसका खर्च होता है तो एक सौ पचास यूनिट तक तीन रुपये प्रति यूनिट सब्सिडी और उसके बाद अगली एक सौ पचास यूनिट पर दो रुपये प्रति यूनिट की सब्सिडी दी जाएगी। ये सब्सिडी है, यानी कि जो बिजली यूनिट की रेट है उसमें से इतने रुपए माइनस करके बिल उसका आएगा। तो ये इस योजना का विवरण है। इसमें आपको खास बात क्या रखनी है, पचास यूनिट तक शून्य, ये जरूर याद रखना है, पचास यूनिट तक शून्य और सौ यूनिट तक कितनी उसको सब्सिडी दी जाएगी, तीन रुपये प्रति यूनिट। अगले पचास के बाद जो अगले सौ हैं, अगले पचास हैं, यानी कि इक्यावन से लेकर सौ यूनिट होने तक तीन रुपये प्रति यूनिट सब्सिडी। इसके बाद अगली योजना है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। इस योजना को कुछ दिन पहले पढ़ा था हमने। कब से शुरू हुई है? तेरह जनवरी दो हज़ार सोलह से। ये केंद्र और राज्य सरकार दोनों द्वारा संचालित योजना है। उद्देश्य क्या है कि अगर फसल खराब हो जाती है किसान की किसी स्थिति में, तब उसको एक बीमा कवर प्रदान किया जाए। कौन कौन सी फसल पर कितना प्रतिशत बीमा की किस्त किसान को पे करनी होगी? तो खरीफ की फसल पर प्रीमियम का दो प्रतिशत, रबी फसल पर डेढ़ प्रतिशत, वाणिज्यिक व बागवानी फसल पर पाँच प्रतिशत। ये किसान की देयता के बाद जो बची बीमा किस्त है इसकी लागत का वहन किसके द्वारा? तो राज्य व केंद्र सरकार दोनों के द्वारा किया जाएगा सब्सिडी के रूप में। किस विभाग द्वारा संचालित है? तो भारत सरकार यानी कि केंद्र सरकार के कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय द्वारा योजना का संचालन किया जाता है। योजना के बारे में डिटेल में एक इमेज है यहाँ, जो सरकार का विज्ञापन है वहीं से लिया गया है कि योजना के अंतर्गत स्थानीय आपदा जैसे कि ओले पड़ना, जमीन धंसना, जल का भराव, बादल फटना या प्राकृतिक आग, इनसे अगर नुकसान होता है तो पहले नुकसान का खेतवार आकलन किया जाएगा और फिर उसका जो बीमा प्रीमियम, बीमा कवर जो है उसका भुगतान किया जाएगा। फिर है आगे निष्फल बुवाई, यानी बुवाई तो की लेकिन अंकुरित नहीं हो पाए पौधे, या खड़ी फसल का नुकसान होना, या फसल कटाई के चौदह दिन बाद तक कोई प्राकृतिक आपदा जैसे कि चक्रवात या बेमौसम बारिश, इनसे नुकसान होता है तब भी खेतवार आकलन किया जाएगा और फिर उसके बाद भुगतान किया जाएगा। अभी आपने जो फ्रंट पेज पर देखा था कि विशेष गिरदावरी अभियान, वो दरअसल क्या है, वो ये खेतवार आकलन ही चलाया जा रहा है कि पटवारी या गिरदावर जो प्रशासनिक अधिकारी हैं वो जाके देखेंगे वास्तव में कितना नुकसान हुआ है फसल का, तब उसके बाद उनको उस हिसाब से ही मुआवजा दिया जाएगा।
बीमित फसल की खराब मौसम के कारण बुवाई या रोपाई ना कर पाने पर बीमा मूल्य राशि का 25% अतिरिक्त बीमा दावा भुगतान करने का प्रावधान किया गया है। ये तीसरी कंडीशन क्या है कि मौसम इतना खराब है या बारिश इतनी अधिक हो गई कि जब समय आता है फसल बोने का तो बोवाई या रोपाई ये ही ना हो पाए, यानी कि जैसे खेतों में बहुत ज़्यादा पानी भरा हुआ है तो फसल बोना ही संभव ना हो, तब भी उस कंडीशन को भी ये योजना कवर करती है और उसमें बीमा मूल्य राशि का 25% उनको बीमा कवर दिया जाता है। किसानों को अंतिम दावों का भुगतान राज्य सरकार द्वारा किया जाएगा और वो कैसे, फसल कटाई के प्रयोग के आधार पर निर्धारित उपज आंकड़ों पर, यानी कि भुगतान किसके द्वारा, राज्य सरकार द्वारा। और यही बात मैं कह रहा था, केंद्र और राज्य दोनों द्वारा सम्मिलित रूप से योजना का संचालन किया जाता है। अगली न्यूज क्या है, अगली जानकारी है कोटा में कोचिंग विद्यार्थियों की समस्या समाधान हेतु वेबसाइट। तो आप सभी जानते हैं राजस्थान में कोचिंग का हब है कोटा शहर, पूरा पूरा शहर ही कोचिंग के माध्यम से एक तरह से कह सकते हैं चल रहा है, यानी कि कोचिंग वहाँ की रीढ़ है। और इसलिए वहाँ जो विद्यार्थी उनकी बहुत सारी समस्या है, समस्या किसी भी तरह की उनकी हो सकती है, पढ़ाई से रिलेटेड, कोचिंग संस्थान से संबंधित, या जहाँ वो खाना वाना खाते हैं वहाँ से संबंधित, हॉस्टल से संबंधित, या कानून व्यवस्था संबंधित, या परिवहन से संबंधित, इन सभी समस्याओं के निराकरण के लिए कोटा के जिला प्रशासन द्वारा एक वेबसाइट शुरू की गई है जिसका नाम है W W W dot student e complaint dot in, E यानी इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म पर। तो ये वेबसाइट का नाम आपको याद रखना है, student e complaint dot in, Kota जिला प्रशासन द्वारा संचालित है। उद्देश्य क्या है, आ, इसके बारे में विवरण क्या है, उद्देश्य मैं आपको बता चुका हूँ कि जो कोचिंग स्टूडेंट हैं उनकी समस्याओं का समाधान करना। तो कोटा में कोचिंग विद्यार्थियों को या तो कोचिंग संस्थान से कोई प्रॉब्लम है या हॉस्टल से कोई प्रॉब्लम है, पीजी यानी पेइंग गेस्ट जहाँ वो रहते हैं वहाँ से कोई दिक्कत है, मैस से कोई दिक्कत है, परिवहन यानी जिससे आते जाते हैं वो वहाँ कोई समस्या है, लॉ एंड ऑर्डर यानी कानून या व्यवस्था की कोई समस्या है, तो इन सारी समस्याओं के समाधान के लिए ये वेबसाइट उनको त्वरित राहत प्रदान करेगी। अब जब वो अपनी शिकायत दर्ज करेंगे तो शिकायत दर्ज करने के बाद ही उनको उनकी शिकायत का एक रजिस्ट्रेशन नंबर यानी पंजीयन नंबर उनको एसएमएस के द्वारा मोबाइल पर भेजा जाएगा। इस नंबर से वो ट्रैक कर सकते हैं कि भाई अभी तक उनकी जो रिपोर्ट थी या उनकी जो शिकायत थी उस पर क्या कार्रवाई हो रही है या किस प्रोसेस क्या चल रहा है। तो इसके लिए अधिकतम तीन दिवस की अवधि रखी गई है जिसमें उनकी जो समस्या है उसका समाधान किया जाएगा। आगे विधानसभा सत्र 2023 जो ये तेरह यहाँ प्रिंट हुआ है, ये तेरह नहीं, ये है तेईस। विधानसभा सत्र 2000 तेईस। तो इसमें क्या चीज़ें चल रही हैं उनके बारे में जानकारी, जैसे कि खाद्य सुरक्षा योजना में नए चयनित व्यक्तियों को खाद्यान्न वितरण मार्च से होगा। तो प्रश्नकाल में जो जो प्रश्न पूछे गए तो श्री प्रताप सिंह खचरियावास जो कि मंत्री हैं किस विभाग के, खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति, उन्होंने ये जवाब दिया है। क्या कहा है कि जो खाद्य सुरक्षा में नए चयनित व्यक्ति हैं उनको खाद्यान्न का वितरण कब से होगा, तो मार्च से किया जाएगा। यहाँ ये सामान्य जानकारी दी गई है। इसके बाद कुछ आंकड़े दिए गए हैं। दूसरी जानकारी यहाँ है कि इंदिरा गांधी नगर जो कि जयपुर में एक कॉलोनी है, तो इंदिरा गांधी नगर में विद्यार्थियों को संख्या के आधार पर महाविद्यालय यानी कॉलेज खोला जाएगा। तो उच्च शिक्षा राज्य मंत्री कौन, इनका नाम है श्री राजेंद्र सिंह यादव। इन्होंने इस बारे में जानकारी दी। विधानसभा में कहा कि जयपुर के इंदिरा गांधी नगर में विद्यार्थियों की पर्याप्त संख्या पर राजकीय महाविद्यालय यानी कि गवर्नमेंट कॉलेज खोलने पर विचार किया जाएगा। उनका कहना है कि अभी इस क्षेत्र में बारहवीं कक्षा में उत्तीर्ण करने वाले बच्चों की संख्या पर्याप्त नहीं है, यानी कि इतनी संख्या में बच्चे नहीं हैं कि वहाँ कॉलेज खोला जा सके। एक सामान्य सी जानकारी। और ऐसी ही जानकारी यहाँ तीसरी है जिसमें कहा गया कि गंगापुर सिटी में प्रस्तावित प्रस्ताव मिलने पर स्टेडियम का निर्माण किया जाएगा। इस स्टेडियम गंगापुर में स्टेडियम की घोषणा कर दी गई थी कब, बजट 2015-16 में ही, लेकिन एक कारण से यहाँ विवाद हुआ। कारण क्या था कि स्थानीय निवासियों द्वारा रास्ते के विवाद को लेकर गांव में बहुत ज़्यादा जो विवाद होते हैं उनका कारण जमीन और जमीन में भी रास्ता लेने या रास्ता देने को लेकर विवाद है। तो यहाँ भी वही विवाद था कि स्थानीय निवासियों द्वारा रास्ते के विवाद को लेकर निर्माण कार्य का विरोध का सामना करना पड़ा और इसको रोक दिया गया है। अब कहा गया है गंगापुर सिटी में कि जब वापस इसका प्रस्ताव मिलेगा उसके बाद स्टेडियम का निर्माण किया जाएगा। और ये कौन सी योजना संचालित है, मेजर ध्यानचंद स्टेडियम योजना, जो कि बजट 2021 में घोषित की गई। इसके बाद हमारा अभ्यास प्रश्न क्या है, मुख्यमंत्री घरेलू विद्युत अनुदान योजना कब शुरू की गई? 1 अप्रैल 2022, 1 मई 2021, 17 जुलाई 2021 या 1 जून 2022। क्या होगा इसका सही उत्तर वो आप बताएं। आगे आपके लिए जानकारी, जैसा कि मैंने कल भी बताया कि राजस्थान की फ्लैगशिप योजना है, इसके अलावा अन्य जो भी जन कल्याणकारी योजना है जिसमें हमने यहाँ रखा है 60 से कुछ ज़्यादा ही योजना है, यानी कि कुल आंकड़ा लगभग 100 के आसपास ये रहने वाला है। तो सारी योजनाएं एक साथ हम एक ही मैराथन क्लास में डिस्कस करने वाले हैं, जिसके लिए दिन निर्धारित किया गया है 5 फरवरी और समय निर्धारित किया गया है पाँच बजकर पंद्रह मिनट। ये लाइव क्लास होगी जिसमें सरकार की जो भी फ्लैगशिप योजना है जो वर्तमान में संचालित है, जिनकी संख्या कितनी है 33, और अन्य 60 प्लस कुछ जन कल्याणकारी योजनाएं रहने वाली है।
इसके बाद यहाँ मैंने वो रखे हैं चीज़ें जो कमेंट्स में आप लोगों ने क्वेश्चन पूछे हैं, और आपके कमेंट्स के पैटर्न से मेरे को एक चीज़ समझ में आई है कि बार बार कमेंट्स में एक ही तरह की चीज़ें आ रही हैं, जैसे कि बुकलेट का क्वेश्चन नंबर 80, फिर पालनहार योजना, रामगढ़ विषधारी, और इसमें एक और था जो अभी मैंने आज शामिल नहीं किया, वो है कि मुख्यमंत्री कन्यादान योजना में अधिकतम राशि कितनी है या कितनी नहीं है। अब मैं ये सारी चीज़ें आपको बता चुका हूँ, फिर भी आप लोगों ने कमेंट्स में बताया कि क्वेश्चन नंबर 80 को लोग इसलिए पूछ रहे हैं क्योंकि उसका आंसर हाईलाइट नहीं है। तो मैंने वापस चेक किया, आपकी बात सही है, उसमें हाईलाइट नहीं है। तो इसका उत्तर है ए। इसको मैं डिटेल में बता चुका हूँ। ए में क्या था, राष्ट्रीय कृषि विपणन संस्थान जयपुर, जिसको कि इनोवेशन अवार्ड मिला 2022 का, शॉर्ट में जिसको क्या बोलते हैं, NIAM, national institute of agriculture marketing. तो क्वेश्चन नंबर 80 का आंसर है ए। पालनहार योजना में आप लोगों ने बार बार चीज़ें पूछी हैं कि मैंने बताया भी था आपको डिटेल में कि इसमें जो राशि बढ़ाई गई है वो केवल अनाथ बच्चों के लिए बढ़ाई गई है। इस योजना के तहत दो कैटेगरी हैं, एक है जीरो से छः वर्ष, दूसरी है छः से अठारह वर्ष। जीरो से छः वर्ष के जो बच्चे हैं उनको कितनी राशि दी जाती है प्रति माह? पाँच सौ रुपये, ये प्रति माह है। और छः से अठारह वर्ष के जो बच्चे हैं उनको कितनी राशि दी जाती है प्रति माह? एक हज़ार रुपये। इसमें बहुत सारी कैटेगरी है, यानी कई तरह की बच्चों की इसमें कैटेगरी है। अब बजट 2022-23 में केवल जो अनाथ कैटेगरी के बच्चे हैं, जिनके माता पिता दोनों दुर्भाग्य से नहीं हैं, उन बच्चों के लिए जो दी जाने वाली राशि है उसकी रकम बढ़ाई गई, यानी कि जीरो से छः वर्ष की कैटेगरी में जो आते हैं उनकी राशि बढ़ाकर 500 से कितनी कर दी गई, 1500। और जिनके 1000 रुपये पहले थे 6 से 18 वर्ष, उनकी राशि कितनी कर दी गई, 2500 रुपये। मैंने आपको एक स्क्रीनशॉट भी दिखाया था जो मुख्यमंत्री का बजट भाषण था, जिसमें उन्होंने पूरी जानकारी डिटेल में समझाई हुई थी। तो ये जो बढ़ी हुई रकम है ये केवल अनाथ बच्चों के लिए है, बाकी अन्य जो कैटेगरी है उनके लिए यही रकम है। अब आपने इसमें कई क्वेश्चन पूछे कि सर अगर क्वेश्चन में अनाथ ना दे तो, या क्वेश्चन में डायरेक्ट पूछ ले तो, या ऐसा ना करके ऐसे पूछ ले तो, तो ऐसा कुछ नहीं होगा, कुछ ना कुछ तो उसमें दिया हुआ होगा ही, क्योंकि ऐसे कैसे क्वेश्चन पूछेंगे, कुछ ना कुछ जानकारी तो दी हुई हो गई, तो उसी आधार पर उसका आंसर डिसाइड होगा कि सामान्यतः पूछा गया है तब ये है, अनाथ बच्चों के लिए पूछा गया है तब ये है। ऐसे भी पूछा जा सकता है कि कितनी राशि बढ़ाई गई है अनाथ बच्चों के लिए, तब आपको इसमें से ये घटा के बताना है कि जीरो से छः वर्ष के लिए कितनी हज़ार रुपये बढ़ाई गई है और छः से अठारह वर्ष के लिए पंद्रह सौ रुपये बढ़ाई गई है। तो सारी जानकारी आपको ध्यान में रखनी है।
बढ़ाई गई पूछी है, एक तो कितनी बढ़ाई गई है, दूसरा पूछा जा सकता है बढ़कर कितनी हुई है, बढ़कर इतनी हुई है फाइनल, बढ़ाई कितनी गई है, किसके लिए बढ़ाई गई है, सारी कैटेगरी आपको ध्यान से पढ़नी है। तो सीधा आप पालनहार देखकर सीधा आंसर टिक करते हैं, इसलिए आपका क्वेश्चन गलत होता है, तो थोड़ा ध्यान से वो पढ़ना है आपको। और फिर ये रामगढ़ विषधारी, अब लगातार ये कन्फ्यूजन बना हुआ है आप लोगों का अभी भी, इसको मैं कई बार एक्सप्लेन कर चुका हूँ। आपके कन्फ्यूजन का कारण ये है क्योंकि बुकलेट में पहले गलत गया है और शुरू वाली मेरी क्लास में भी मैंने इसका आंसर कुछ और बताया था, वापस उसको करेक्ट भी किया। तो इसमें रामगढ़ विषधारी सबसे बड़ा है क्षेत्रफल के हिसाब से, रामगढ़ विषधारी के बाद है रणथंभौर, रणथंभौर के बाद है सरिस्का, और सरिस्का के बाद है कौन सा, मुकुंदरा हिल्स। तो ये चार हैं, चारों का मैं क्षेत्रफल भी लगभग मैं लिख रहा हूँ, तो पंद्रह सौ एक, पंद्रह सौ एक किलोमीटर स्क्वायर। चलो फिर आप कहोगे कि किसी ने पंद्रह सौ दो बताया, पंद्रह सौ एक दशमलव आठ नौ किलोमीटर स्क्वायर। रणथंभौर का है चौदह सौ ग्यारह दशमलव तीन चार, सरिस्का का है बारह सौ तेरह दशमलव दो नौ और मुकुंदरा हिल्स का है seven five nine point nine nine. इसमें जो पॉइंट्स के बाद के डिजिट है वो थोड़ा मैं इसमें श्योर नहीं हूँ कि ये चौदह सौ ग्यारह दशमलव तीन चार है या चौदह सौ ग्यारह दशमलव दो नौ है। इसमें से एक या तो ये पॉइंट्स के बाद की संख्या इसमें है या इसमें है, तो आप एक लगभग में भी याद रख सकते हैं। ये चौदह सौ, इसमें मैं श्योर नहीं हूँ इसलिए बाद में पॉइंट में हटा रहा हूँ, इन दोनों में मैं श्योर हूँ, इसमें यही है, इसमें यही है। तो रणथंभौर में चौदह सौ ग्यारह आप मान लें, सरिस्का का वर्ग किलोमीटर में क्षेत्रफल बारह सौ तेरह, मुकुंदरा हिल्स का पाँच सौ उनसठ दशमलव नौ नौ यानी पाँच सौ साठ आप कह सकते हैं, और रामगढ़ विषधारी पंद्रह सौ एक दशमलव आठ नौ यानी कि पंद्रह सौ दो वर्ग किलोमीटर कह सकते हैं। ये इसका क्षेत्रफल है। इसके आधार पर अब वन टू थ्री फोर कौन से होंगे, तो रामगढ़ विषधारी फर्स्ट होगा, रणथंभौर सेकंड होगा, सरिस्का थर्ड होगा और मुकुंदरा हिल्स फोर्थ होगा। एक और चीज़ मुझे समझ में आई कि लगातार आपके क्वेश्चन जो हैं वो कॉमन क्वेश्चन ही है, जिनको मैं पहले कई बार बता चुका हूँ, क्योंकि मैं आपकी केवल वही वीडियो, जैसे कि आज की लेटेस्ट वीडियो है या हो सकता है कल की वीडियो है, नॉर्मली मैं उनके ही कमेंट्स पढ़ता हूँ जो एक या दो दिन पुरानी वीडियो होती है। लेकिन हो सकता है किसी स्टूडेंट ने पहली वाली वीडियो ही अब देखी है और उसका डाउट तब आता है, तब उसका पूछना क्वेश्चन सही बनता है। और पुरानी वीडियो पर अब मान लेते हैं आपने फर्स्ट वीडियो अब देखी है, तो फर्स्ट वीडियो पर अगर आपने कमेंट किया है तो हो सकता है मैं वो कमेंट कभी देख ही ना पाऊँ, हो सकता है इतनी पुरानी वीडियो में मैं जा ही ना पाऊँ। तो अगर आपके कुछ ऐसे भी डाउट हैं कैसे डाउट? ऐसे कि यानी पुरानी दो तीन महीने पुरानी वीडियो को अगर आप आज देख रहे हैं और आपको उसमें कोई डाउट है और वो आप पूछना चाहते हैं, तब आपके पास दो ऑप्शन है। या तो आप जो लेटेस्ट वाली वीडियो हमारी चल रही है उसके कमेंट बॉक्स में आके कमेंट करें, क्योंकि नॉर्मली मैं वही देखता हूँ, या फिर आपको आप मेरे को ट्विटर पे कर सकते हैं ट्वीट, अगर आप ट्विटर चलाते हैं तो, या आप इंस्टाग्राम चलाते हैं तो वहाँ भी आप मेरे को आपका जो क्वेश्चन है, जो डाउट है, वो आप मेरे को वहाँ भेज सकते हैं। ऑप्शन आपके पास है, क्योंकि यहाँ की जो क्लास होगी यानी कि लेटेस्ट क्लास के ही नॉर्मली हम कमेंट्स देख पाते हैं। पुरानी मान लो अभी 155 क्लास हो गई, अगर आपने अभी 55 वाली क्लास देखी है उसका कुछ डाउट आया, फिर आपने पूछा और उसी वीडियो में कमेंट किया, तो वो कमेंट मेरे पास तक नहीं आ पाएगा, क्योंकि मैं एक एक वीडियो जाके वापस सर्च नहीं करता हूँ। तो ऐसा कोई डाउट है तो आप मेरे को यहाँ ट्विटर पे कर सकते हैं, विपिन 18 ये मेरा ट्विटर हैंडल है इस पर, और इंस्टाग्राम पर ये मैंने अभी अभी शुरू किया है, दो चार दिन पहले ही, कल परसों ही शुरू किया है, विपिन कुमार शर्मा 7713। तो इन दोनों में से भी आप कहीं भी जो हमारी क्लास से रिलेटेड बात है, कोई आपका डाउट है, कोई क्वेश्चन है, तो मुझसे पूछ सकते हैं। तो यहाँ समाप्त होती है आज की क्लास। अब मिलते हैं कल अगली न्यूज़ के साथ अगली क्लास में। धन्यवाद।